नमस्कार मित्रों, राशि रत्नों की श्रृंखला में आपका स्वागत है। आज हम बात करने जा रहे हैं देवताओं के गुरु बृहस्पति के रत्न पुखराज के बारे में। इससे पहले हमने मंगल ग्रह के रत्न मूंगा, राहु ग्रह के रत्न गोमेद और केतु ग्रह के रत्न लसनिया के बारे में आपको बताया था। आपको इनमें से किसी के बारे में कोई भी जानकारी प्राप्त करनी है तो आप हमारे वीडियो देख सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे जिसमें इनके बारे में पूरी जानकारी दी है। आज हम बात करने जा रहे हैं देवगुरु बृहस्पति के रत्न पुखराज के बारे में। यह रत्न भी बहुत ही चमत्कारी रत्न है। यह रत्न मान सम्मान, धन दौलत और प्रतिष्ठा का प्रतीक माना जाता है। इसे रत्नों का राजा भी माना जाता है। जिन लोगों की शादी विवाह में देरी हो रही है, जिनके संतान प्राप्ति में बाधा आ रही है, जिनके नौकरी व्यवसाय में दिक्कत आ रही है, प्रमोशन नहीं मिल रहा, व्यवसाय में लाभ नहीं हो रहा, भाग्य उदय नहीं हो रहा है, तो समझिए कहीं ना कहीं उनके जन्मपत्री में बृहस्पति ग्रह कमजोर है और गुरुदेव बृहस्पति को मजबूत करने के लिए पुखराज रत्न धारण किया जाता है। किंतु मित्रों, ऐसा नहीं कि जिसको भी इस तरह की कोई भी दिक्कत आ रही हो उसने पुखराज रत्न धारण कर लिया। जब भी हम कोई भी रत्न धारण करें तो उचित ज्योतिष सलाह से अपनी जन्मपत्री दिखाकर ही रत्न धारण करें। हमारा प्रयास रहेगा कि इस वीडियो के अंत तक हम आपको बृहस्पति ग्रह से जुड़े रत्न पुखराज के बारे में संपूर्ण जानकारी प्रदान कर सके। पुखराज रत्न किसे पहनना चाहिए, किसे नहीं पहनना चाहिए, कब पहनना चाहिए, कैसे पहनना चाहिए, इससे जुड़े आपके हर सवाल का जवाब हम आप तक पहुंचा सके। दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, शेयर करें, जिससे दूसरों को भी इसका लाभ मिल सके। अगर आपका कोई भी सुझाव हो, आपका कोई भी सवाल हो तो हमें कमेंट करें, हमें लिखें। दोस्तों, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी का आइकन जरूर दबाएं, ताकि भविष्य में इस तरह के हमारे जितने भी वीडियो आए वो सब आपको तुरंत मिल सके, आप उसका लाभ ले सकें। तो अब हम बात करते हैं कि पुखराज रत्न किन्हें धारण करना चाहिए। एक सबसे मुख्य बात, पुखराज रत्न धारण करने के लिए आपकी जन्म पत्री में बृहस्पति उच्च का होना चाहिए, लाभ की स्थिति में होना चाहिए, क्योंकि हमेशा जो भी ग्रह लाभ की स्थिति में होता है, उच्च का होता है, उसको बल प्रदान करने के लिए ही उसके अनुरूप रत्न धारण किया जाता है। दूसरा, धनु एवं मीन लग्न वालों के लिए पुखराज रत्न विशेष फलदायी होता है, इन्हें पुखराज रत्न अवश्य पहनना चाहिए। तीसरा, मेष, कर्क, वृश्चिक एवं सिंह लगन वालों के लिए भी पुखराज रत्न फायदेमंद होता है, इन्हें भी पुखराज रत्न धारण करना चाहिए ज्योतिष सलाह के उपरांत। चौथा, जिनकी शादी विवाह में देरी हो रही हो, बाधा उत्पन्न हो रही हो, उन्हें भी पुखराज रत्न धारण करना चाहिए। पांचवा, जिन्हें संतान प्राप्ति में बाधा हो रही है, दिक्कत हो रही है, उन्हें भी पुखराज रत्न धारण करना चाहिए। छठा, नौकरी में तरक्की नहीं हो रही तो उन्हें भी पुखराज रत्न धारण करना चाहिए। सातवां, व्यवसाय में लाभ प्राप्त नहीं हो रहा तो भी पुखराज रत्न धारण करना चाहिए। किंतु विशेष बात मित्रों, जब भी कोई भी रत्न धारण करे तो हमें उचित ज्योतिष सलाह के उपरांत ही धारण करना चाहिए।
यह तो बात हुई कि किन लोगों को पुखराज रत्न धारण करना चाहिए। अब हम बात करेंगे किन लोगों को पुखराज रत्न धारण नहीं करना चाहिए। जिनकी भी जन्म पत्री में गुरु नीच का हो, नुकसानदायक स्थिति में हो, उन्हें कभी भी पुखराज रत्न धारण नहीं करना चाहिए। उन्हें बृहस्पति ग्रह के अनुरूप दान करना चाहिए। दूसरा, वृष, मकर, तुला, कन्या, कुंभ, मिथुन लग्न वालों को कभी भी पुखराज रत्न नहीं पहनना चाहिए, क्योंकि यह सभी राशियां बृहस्पति ग्रह की शत्रु राशियां हैं। तीसरा, जिनकी भी जन्म पत्री में बृहस्पति तीसरे, छठे, आठवें या बारहवें भाव में स्थित हो, उन्हें भी पुखराज रत्न धारण नहीं करना चाहिए। तो आइए अब जानते हैं पुखराज रत्न पहनने के फायदे। पहला, जिनकी काफ़ी समय से विवाह नहीं हो रहा, खासकर लड़कियों में, उन्हें पुखराज रत्न धारण करने से उनके विवाह के योग बनते हैं। दूसरा, जिन्हें काफ़ी समय से संतान प्राप्ति नहीं हो रही, उन्हें संतान प्राप्ति में सहायक होता है। तीसरा, नौकरी प्राप्ति में सहायक होता है, प्रमोशन में सहायक होता है। चौथा, व्यवसाय में लाभ प्राप्त नहीं हो रहा है तो व्यवसाय में लाभ प्राप्ति में सहायक होता है। पांचवा, पुखराज रत्न भाग्योदय के लिए बहुत लाभदायक होता है। पुखराज रत्न धन प्राप्त करवाता है, धन वृद्धि में सहायक होता है। छठा, शिक्षा के क्षेत्र में बहुत लाभदायक होता है, ज्ञान के क्षेत्र में लाभदायक होता है। इससे शिक्षा एवं ज्ञान में वृद्धि होती है। सातवां, शिक्षा एवं ज्ञान में वृद्धि के साथ साथ यह बुद्धि में भी वृद्धि करवाता है। मित्रों, अब बात करेंगे पुखराज रत्न के प्रकार एवं पुखराज रत्न की पहचान के बारे में। तो मित्रों, पुखराज रत्न मुख्य रूप से तीन तरह का पाया जाता है। पहला सिलोनी पुखराज, दूसरा बर्मा का पुखराज और तीसरा बैंकॉक का पुखराज। सिलोनी पुखराज और बर्मा का पुखराज पूर्ण रूप से प्राकृतिक पुखराज होते हैं। ये राशि रत्न के लिए सर्वाधिक उपयुक्त होते हैं, किंतु मित्रों साथ ही साथ ये काफी कीमती पत्थर भी होते हैं, कीमती रत्न होते हैं। वहीं बैंकॉक का पुखराज सिलोनी एवं बर्मा के पुखराज की अपेक्षा सस्ता आता है और दिखने में भी अच्छा लगता है, इसमें कलर भी ज़्यादा आता है, किंतु यह पूर्ण रूप से शुद्ध और प्राकृतिक पुखराज नहीं होता। इसलिए आप कोशिश करें कि जब भी आप पुखराज रत्न धारण करें तो बर्मा या सिलोनी पुखराज ही धारण करें। दोस्तों, मैं असली और नकली पुखराज रत्न के बारे में पहचान करना काफ़ी मुश्किल हो गया है, इसलिए आप जब भी कोई भी रत्न खरीदें तो हमेशा विश्वसनीय व्यक्ति से, विश्वसनीय लैब द्वारा प्रमाणित रत्न ही खरीदें। और अगर आप चाहते हैं तो हमसे भी रत्न खरीद सकते हैं, हमारा स्क्रीन पे दिए गया नंबर है, उस पर आप संपर्क करें। दोस्तों, अब हम बात करेंगे पुखराज रत्न के विकल्प के बारे में। तो पुखराज रत्न, जैसा कि हमने बताया कि बहुत ही महंगा रत्न है, इसलिए जिन लोगों की क्षमता पुखराज रत्न पहनने की नहीं होती, वह लोग पुखराज रत्न के विकल्प के रूप में सुनहला रत्न भी धारण कर सकते हैं। यह भी पीले रत्न का रत्न, पीले रंग का रत्न आता है और दिखने में पुखराज की तरह ही होता है। इसके पुखराज के जितने फायदे तो नहीं मिलेंगे, लेकिन फिर भी उसके अनुरूप फायदे जरूर मिलेंगे।
दोस्तों, हमने कई बार देखा है कि ज्योतिष की सलाह से रत्न धारण करने के बावजूद, सही रत्न धारण करने के बावजूद भी हमें उस रत्न धारण करने के लाभ नहीं मिल पा रहे, उसके फायदे नहीं मिल पा रहे। इसका मुख्य कारण होता है कि हम उस रत्न को सही विधि, सही विधान से धारण नहीं कर पाते। दोस्तों, किसी भी रत्न का पूर्ण लाभ लेने के लिए, पूरे फायदे लेने के जरूरी है कि हम उस रत्न को सही विधि एवं सही विधान से धारण करें। तो आइए जानते हैं क्या है गुरुदेव बृहस्पति के रत्न Pukhraj को धारण करने की विधि, उसके नियम। दोस्तों, अब बात करेंगे पुखराज रत्न धारण करने की विधि। तो सबसे मुख्य बात दोस्तों कि पुखराज रत्न को हमेशा सोने में ही धारण किया जाता है और जिनकी क्षमता सोने में धारण करने की ना हो वह लोग इसे पीतल में भी पहन सकते हैं। दूसरा, जब भी हम कोई भी रत्न धारण करें तो हमें नहा धो के स्वच्छ होकर साफ सुथरे कपड़े पहनकर ही धारण करना चाहिए। तीसरा, बृहस्पतिवार के दिन पुष्य नक्षत्र में प्रातः काल पहनना चाहिए। चौथा, पुखराज रत्न हमेशा तर्जनी उंगली, अंगूठे के पास वाली उंगली होती है दोस्तों, में पहनना चाहिए, जिसको पुरुषों को अपने दाहिने हाथ की तर्जनी उंगली में और महिलाओं को अपने बाएं हाथ की तर्जनी उंगली में पहनना चाहिए। पुखराज रत्न को सर्वप्रथम पंचामृत से शुद्ध करके गंगा जल से स्नान करके उसे धूप अगरबत्ती करने के पश्चात पहनना चाहिए। धूप अगरबत्ती करने के पश्चात 108 बार गुरुदेव बृहस्पति के मंत्र का जाप करें, जिससे उसमें गुरुदेव बृहस्पति की समस्त शक्तियां आ सके, वह यंत्र, वह रत्न जागृत हो सके। दोस्तों, गुरुदेव बृहस्पति का मंत्र है ओम ब्रह्म बृहस्पतये नमः। पुखराज रत्न के साथ मूंगा, माणक एवं मोती रत्न धारण कर सकते हैं, क्योंकि यह बृहस्पति की मित्र राशियों के रत्न हैं। किंतु पुखराज रत्न के साथ में कभी भी नीलम, पन्ना, गोमेद, हीरा या लहसुनिया रत्न धारण नहीं करना चाहिए, क्योंकि यह सभी रत्न बृहस्पति की शत्रु राशियों के रत्न हैं। कभी भी कोई भी रत्न अमावस्या, संक्रांति या किसी भी ग्रहण के रोज धारण नहीं करना चाहिए। तो मित्रों, यह थी पुखराज रत्न से जुड़ी समस्त जानकारी। पुखराज रत्न किसे पहनना चाहिए, किसे नहीं पहनना चाहिए, कब पहनना चाहिए, कैसे पहनना चाहिए, कौन सी उंगली में पहनना चाहिए इत्यादि। अगर आपको अन्य कोई भी जानकारी प्राप्त करनी है तो आप हमारे स्क्रीन पे दिए गए नंबरों पे हमसे संपर्क कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त एक विशेष बात मित्रों, जब भी हम कोई भी रत्न धारण करें तो हमें विश्वसनीय लैब द्वारा प्रमाणित रत्न ही धारण करना चाहिए और आप चाहें तो हमसे यह सभी विश्वसनीय लैब द्वारा प्रमाणित रत्न प्राप्त कर सकते हैं, जिसके लिए आप स्क्रीन पे दिए गए हमारे नंबरों पे हमसे संपर्क कर सकते हैं, हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, हमें मैसेज कर सकते हैं और हमें कॉल भी कर सकते हैं। धन्यवाद।